फ्रेंड्स, सोनाली की ट्रेनिंग सीरीज का ये मेरा दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे आप अपने ब्रूडर को सेट कर सकते हैं, कैसे आप चूजों को पहला दिन में क्या-क्या व्यवस्था कर सकते हैं, कैसे आप गुड़ पानी दे सकते हैं और कैसे आप टेम्परेचर का मेंटेनेंस कर सकते हैं। और ये दूसरे वीडियो में आपको दूसरे दिन और तीसरे दिन के बारे में बताऊंगा। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं सागर और मैं स्वागत करता हूं आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है आत्मनिर्भर भारत। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था और इस बार भी बता रहा हूं कि देखिए जो चूजा है, चूजा का सबसे मेन आहार, जो पहला आहार, जो सबसे इंपॉर्टेंट खाना, उसका क्या होना चाहिए दोस्तों? क्या दवा होना चाहिए, प्री स्टार्टर होना चाहिए, स्टार्टर होना चाहिए, गेहूं मकई दर्रा होना चाहिए? नहीं, उसका सबसे इंपॉर्टेंट जो खाना है, उसको जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है टेम्परेचर। उसको टेम्परेचर देना सबसे ज़रूरी होता है और पहला सप्ताह तो बहुत ही ज़रूरी है। और ये दूसरा दिन और तीसरा दिन, तो दूसरा दिन और तीसरा दिन हम वही बत्तीस डिग्री से चौंतीस डिग्री का टेम्परेचर मेंटेन करेंगे, ठीक है। और जैसा कि मैंने बताया था कि पेपर डाला जाता है दो लेयर में, तो क्या करेंगे, पहले दिन हम अपना जो पहला जो मेरा पेपर, जो हम पेपर में जो दाना डाले थे वो पहले लेयर को हम हटा लेंगे और जो दूसरा लेयर रहेगा उसमें फिर दाना डाल के देंगे और साथ में दूसरा दिन में दो ड्रिंकर हम लगाएंगे, सॉरी दो फीडर हम लगाएंगे अपने जो ब्रूडर में। और टेम्परेचर भी हमको वही मेंटेन करके रखना है। और दवा में दोस्तों, जैसे अभी ठंड का सीज़न है, अभी अभी अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं, ऐसे नए फार्मर दोस्तों, अगर आप एकदम नए हैं, आपके पास टेम्परेचर मेंटेन करने का जगह नहीं है, तो आप दिसंबर और जनवरी प्लीज़ रुक जाएं, उसके बाद फरवरी लास्ट से आप स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन जो जानकार किसान है, जो ट्रेन किए हुए हैं, वो किसी भी सीज़न में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन करने वालों के लिए मार्च अप्रैल में भी मुश्किल नहीं है और अभी भी मुश्किल नहीं है, और ना करने वालों के लिए तो हमेशा मुश्किल ही मुश्किल है। लेकिन अगर आप टेम्परेचर मेंटेन कर ले रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया है, आप देसी मुर्गी का जो पालन कर सकते हैं। अभी इस टाइम सबसे इम्पोर्टेंट टाइम इसलिए है करने के लिए, ये भी बता दे रहे हैं क्योंकि देखिए दोस्तों, फरवरी में जो होता है, फरवरी के लगभग लगभग एंड में होली आता है, होली मार्च के समय में आता है ना, तो उस समय बहुत ही ज़्यादा डिमांड रहता है मतलब देसी मुर्गों का, और अच्छा रेट में बिकता है। तो दोस्तों देखिए, फार्मिंग हम मेरा करने का मतलब, मेरा या आपका करने का मेन मकसद तो यही होगा ना, प्रॉफिट इनकम करना। तो प्रॉफिट हम तभी इनकम कर सकते हैं जब उसका सेल, जब मेरा मार्केट में जो माल रेडी हो जाए और उस आ, माल का वैल्यू हमको अच्छा मिले। तो दोस्तों अगर आप होली को टारगेट करना चाहते हैं तो इस समय सबसे बढ़िया समय है चूजे डालने का। अभी आप चूजे डाल सकते हैं अपने फार्म में और दूसरा दिन देखिए, पहले दिन के मैंने बता दिया, दूसरा दिन में आपको क्या करना है, पेपर उठा लेना है पहला पेपर, फिर पेपर में भी कुछ दाना देना है और कुछ प्री स्टार्टर दाना आपको, प्री स्टार्टर या फिर देसी के लिए आप स्टार्टर भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है दोस्तों। मैं जो अपना अनुभव बता रहा हूँ, मैं अपने फार्म में प्री स्टार्टर दाना लाता ही नहीं, क्योंकि दो सौ रुपये मतलब फ़र्क पड़ता है एक बोरी में, उसका सिर्फ एम एम साइज जो साइज जो छोटा बड़ा होता है उसी में। लेकिन दोस्तों अगर आप स्टार्टर भी दाना दे ना शुरू में, एक दिन के बाद बच्चों को तो आरानी आसानी से उठाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो मैं स्टार्टर ही दाना लाता हूँ। स्टार्टर दाना दे आप अपने बच्चों को, और उसके लिए आप ड्रिंकर को सेट, ड्रिंकर आपका जो है वो रहेगा, फीडर आप एक दो बढ़ा दें और कुछ दाना फिर आप जो आपका एक लेयर पेपर बचा हुआ है उसमें दें। तो दोस्तों ये हो गया दाना और मेन खाना जो मैंने बताया टेम्परेचर। आप पानी में क्या दें दोस्तों, पानी में आप पहला दिन दिए हैं गुड़ का पानी, और आज, आज आपको देखिए अभी ठंड का आ, सीजन है, मतलब कितनों भी आप व्यवस्था अच्छा कर लेते हैं, कुछ भी आप लगा लेते हैं, कभी ना कभी आपका लाइन कटता है, कभी ना कभी आपका टेम्परेचर कम होता है, तो ठंड जाहिर सी बात है लगना ज़्यादा ये होता है, मतलब ज़्यादा चांसेस होते हैं ठंड लगने के। तो इसलिए एक दवा आता है टेट्रासाइक्लिन। तो जो टेट्रासाइक्लिन दवा है दोस्तों, ये बच्चों को थोड़ा सा फुर्ती लाता है ज़्यादा और ठंड से बचाता है, तो ये बहुत ही बढ़िया आपका एंटीबायोटिक का काम करता है। तो आप इसको चला सकते हैं, टेट्रासाइक्लिन को आप चला सकते हैं पहले दिन पे, सॉरी पहले दिन पे आप गुड़ चला लिए, दूसरे दिन और तीसरे दिन पे आप टेट्रासाइक्लिन चला लीजिए। दो दिन का मैं आपको सुझाव दे रहा हूँ कि दो दिन आप टेट्रासाइक्लिन चलाएं, दूसरे दिन और तीसरे दिन यही दवा से आप स्टार्ट करें। टेट्रासाइक्लिन आप दे पानी में मिला के, और दाना में जो आपका आ, मकई का गुड़ी जो आपके पास बचा हुआ वो दे के ख़त्म कर ले। उसके बाद आप स्टार्टर दाना स्टार्ट कर सकते हैं दूसरे दिन से ही और तीसरे दिन से। तो दोस्तों दूसरे दिन और तीसरे दिन की यही जानकारी है। और सबसे अहम है इस समय दूसरा दिन और तीसरा दिन में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस आपका होता है टेम्परेचर मेंटेन करना। टेम्परेचर को आपको मेंटेन करके रखना है बत्तीस डिग्री प्लस, बत्तीस से चौंतीस डिग्री प्लस, तो आपके बच्चों की मॉर्टलिटी नहीं होगी। और एक आध मॉर्टलिटी अगर होनी है तो यही एक दो दिन के अंदर ही होती है। इसके बाद दोस्तों देखिए ड्रिंकर और फीडर, तो क्या है, फीडर को तो आप लगा रहे हैं दूसरे दिन से, पहले दिन तो आपको फीडर नहीं था, दूसरे दिन से तो फीडर को साफ़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन जो ड्रिंकर आपको पहले दिन में लगाए हैं उसको आप निकालें बाहर, उसको पहले अच्छी तरह से धो लें, हाथ घुसा के खोल के अंदर से अच्छी तरह धो लें, किसी तरह का कोई भी गंदगी उसमें ना रहे और एकदम फ्रेश पानी में दवा मिला के चलाएं। तो दोस्तों ये दूसरे दिन और तीसरे दिन की यही जानकारी है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए और देसी मुर्गी पालन से जुड़ना चाहते हैं, एक बेहतर फार्मर बनना चाहते हैं, मतलब फार्मिंग भी और मार्केटिंग भी सीखना चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़े हुए रहे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। नमस्कार।